Friend doctor Ranjan here. आपका डॉग अगर vomit करता है, उसमें ब्लड आता है, तो इसको कैसे डायग्नोस करें और इसमें पैनिक होना है कि नहीं, इसके बारे में आज मैं पूरे वीडियो में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले तो अगर आपका डॉग vomit होता है, उसमें ब्लड आता है, तो वैसे काफ़ी नॉर्मल सी समस्या है ये, लेकिन कभी-कभी ये सीरियस भी हो सकता है। इसलिए आपको ये पहचानना ज़रूरी है कि जो vomit में ब्लड आया है उसका कारण क्या हो सकता है। सबसे पहले तो अगर vomit में ब्लड आता है तो आप देखें उसका कलर क्या है। अगर वो रेड कलर है तो इसका मतलब जो भी ब्लड आ रहा है वॉमिटिंग में वो अपर जीआई ट्रैक्ट से आ रहा है और वो रिसेंट ब्लीडिंग है। लेकिन अगर ये कॉफ़ी कलर आ रहा है, इसका मतलब वो कुछ पहले से ब्लीडिंग हो रही है और जो ब्लीडिंग है वो लोअर जीआई ट्रैक्ट से आ रहा है, स्टमक से आ रहा है, क्योंकि जो ब्लीडिंग होती है जब ब्लड आता है उसमें और वो डाइजेस्ट होकर आता है तो उसका कलर कॉफ़ी में कन्वर्ट हो जाता है। तो अगर आपने ये चीज़ देख लिया कि ब्लड का कलर क्या है तो आपके लिए मे बी डायग्नोज करना आसान हो जाएगा। दूसरा, जब भी ब्लीडिंग आए वॉमिटिंग में तो आप उसका गम जरूर चेक करो, क्योंकि कभी-कभी गम इंजुरी होता है। आपका डॉग सिंपल सा सिंपल रीजन से vomit कर रहा हो, लेकिन गम से ब्लीडिंग होने के कारण जो ब्लड है वॉमिटिंग के साथ मिक्स करके आता है और आप पैनिक कर जाते हो। तीसरा कारण ये हो सकता है कि हो सकता है स्टमक में ओवर एसिड प्रोडक्शन हो रहा हो, मे बी किसी डाइट की वजह से, किसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से, किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से, और because of over acid production जो स्टमक का म्यूकस लेयर है वो डैमेज हो जाता है और वहाँ से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। और जब भी आपका डॉग vomit करता है तो उसमें आपको ब्लड दिखता है। Some time simple bacterial viral infection से जब भी vomit दो या तीन दिन से ज़्यादा चलता है तो भी उसमें ब्लड दिखेगा, क्योंकि जो आपके स्टमक का ऊपर का लेयर है, जो जीआई ट्रैक्ट का ऊपर का लेयर है, उस उसमें म्यूकोसल लेयर नहीं होता, वो प्रोटेक्टेड नहीं होता। जब स्टमक का एसिड बार बार ऊपर आता है, इसोफेगस से ऊपर आपके vomit में आता है, तो ऊपर का जो लेयर है वो डैमेज हो जाता है और वहाँ से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है। चौथा कारण आप जनरली देखोगे कि अगर आपने अपने डॉग के डिवॉर्मिंग टाइम पे नहीं की है तो बहुत सारे वर्म्स ऐसे होते हैं जैसे कि स्पाइरोसर्का लूपी है, टॉक्सोकैरा कैनिस है, एंकाइलोस्टोमा कैनाइनम है। ये सारे हुक वर्म और राउंड वर्म है जो जनरली काफ़ी ब्लीडिंग कॉज करते हैं और इनकी काफ़ी मात्रा अगर स्टमक में हो गई तो स्टमक में ब्लीडिंग हो जाती है। जब भी डॉग vomit करेगा उसमें ब्लड आएगा, सम टाइम आपको उसमें वॉर्म्स भी दिखेगा। और पांचवा कारण यह है कि बहुत बार लीवर की प्रॉब्लम हो गई है, जो क्रॉनिक लीवर की समस्या है, किडनी की समस्या है, some time chronic heart failure है, ऐसे केसेस में भी आप देखोगे कि वॉमिटिंग में ब्लड आएगा। Some time in case of pancreatitis, जहाँ पे पैनक्रियाटिक एंजाइम है उसकी डिफिशियंसी हो जाती है, जो एमाइलेज है, लिपेज एंजाइम है, उसकी डिफिशियंसी हो जाती है और जिसकी वजह से डाइजेशन प्रॉपर नहीं होता और फिर स्टमक में एसिड प्रोडक्शन बढ़ जाता है और वॉमिटिंग में ब्लड आने की समस्या हो जाती है। और you know सबसे इंपॉर्टेंट, गर्मियों के दिनों में आप देखोगे कि प्रोटोजोअल इन्फेक्शन, बहुत सारे इन्फेक्शन ऐसे हैं जैसे कि you know जिसको टिक फीवर का नाम दिया जाता है, आपके वेट जनरली टिक फीवर कहेंगे।
उसका इन्फेक्शन अर्लिसिया कैनिस है, आपका बवेशिया है, you know अनाप्लाज्मा है, ये सारे इन्फेक्शन ऐसे हैं जिसमें you know blood में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। जब ब्लड में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, ऐसे में जब आपका डॉग vomit करता है इन बीमारियों के कारण, तो because of low platelets vomiting में ब्लड आना शुरू हो जाता है। तो ये जो भी है मल्टीपल कारण है, समटाइम इवन सम ट्यूमर या कैंसर हो सकता है, बट ये फर्दर डायग्नोसिस लास्ट स्टेज में जाके इसका डायग्नोसिस होगा, क्योंकि शुरुआती के you know दिनों में तीन से पाँच दिन में आपको डायग्नोस करना है कि वॉमिटिंग में ब्लड क्यों आ रहा है। जनरली आपके वेट ब्लड टेस्ट के थ्रू, सिम्टम्स के थ्रू you know इसको डायग्नोस करेंगे। अगर लो प्लेटलेट्स है तो ब्लड टेस्ट में आ जाएगा, अगर बैक्टीरिया वायरल इन्फेक्शन है तो ब्लड टेस्ट में दिखा देगा, अगर वॉर्म का इन्फेक्शन है तो उसके लिए स्टूल टेस्ट में you know worm जो माइक्रोस्कोपिक टेस्ट होता है उसमें वॉर्म्स लोड देख सकते हैं। अगर हार्ट की प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपके वेट इको या ईसीजी कर सकते हैं, जिससे कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की समस्या पता लग जाएगी। अगर लीवर की समस्या है या किडनी की समस्या है तो ब्लड रिपोर्ट में उसके सारा पैरामीटर दिख जाएंगे। तो जब भी वॉमिटिंग एक दिन दो दिन से ज़्यादा कंटिन्यू होता है, आप अपने वेट के पास ले जाएं और वो आपके वेट जो है ये डिसाइड करेंगे, उसका जो ब्लड टेस्ट के बाद उसका हीमोग्राम कराएंगे, उसका बायोकेमिकल टेस्ट कराएंगे और उससे क्लियरली पता लग जाएगा कि जो vomit आ रहा है उसमें ब्लड क्यों आ रहा है और आपका डॉग vomit ही क्यों कर रहा है। तो अगर टाइमली आप जाते हैं तो आपके वेट ईजिली इसको डायग्नोज कर सकते हैं। और हाँ, एक लास्ट में बताना भूल गया आपको, जनरली रैट पॉइजनिंग केसेस में भी वॉमिटिंग में ब्लड आता है। बहुत बार हम रैट पॉइजन के लिए you know घर में यहाँ वहाँ दवाइयाँ रख देते हैं और हमारा डॉग जो है वो उसको खा लेता है। ये रैट पॉइजनिंग का जो केमिकल्स है वो क्या करता है, स्टमक में ब्लीडिंग काउज करता है because विटामिन के के मेटाबॉलिज्म में इंटरफेयर करता है। तो अगर ऐसा है, ऐसा कोई हिस्ट्री है कि आपके घर में रैट पॉइजनिंग के लिए तो कोई दवाई रखी है आपने, आपका डॉग वॉमिटिंग करने लग गया, उसमें ब्लड आने लग गया, तो क्वाइट पॉसिबल है कि आपके डॉग ने you know rat poison की मेडिसिन खाई हो। ऐसे में इमीडिएटली आप अपने वेट के पास ले जाएं, उसका एंटीडोट अवेलेबल है वेट के पास, वो इमीडिएटली अगर उसको टाइमली लग गया तो आपके डॉग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Thank you friends, thank you very much.